नमस्कार, dtv bharat में आपका स्वागत है। मैं हूं पूजा वर्मा। लखीसराय की सभापति सुधा कुमारी ने तमाम लखीसराय वासियों को, देशवासियों को होली और शब बारात की शुभकामनाएं दी हैं। उन्होंने लखीसराय वासियों से यह अपील की है कि दोबारा उन्हें मौका दे ताकि लखीसराय को सुंदर और स्मार्ट बना सके। हमारे संवाददाता सरफराज आलम ने उनसे खास बातचीत की, सुनिए उन्होंने क्या कुछ कहा।
नमस्कार, dtv bharat में आपका स्वागत है। अभी मैं हूं लखीसराय नगर परिषद की हाल ही के महीनों में, चंद महीनों पूर्व बनी सभापति सुधा कुमारी जी के आवास पर। चूँकि होली का त्यौहार है, रंगों से लोग सराबोर होने लगे हैं, एक दूसरे को बधाइयों का तांता लगा हुआ है। लोग आपसी भेदभाव विद्वेष को भूलकर रंगों के रंग में घुल गए हैं, सराबोर हो चुके हैं। इस बीच जानने आए हैं नगर माता सुधा कुमारी से। मैडम, बिहार और देश का उभरता टीवी चैनल dtv bharat में आपका स्वागत है। आप नगर परिषद की सभापति हैं। आपने चंद महीनों में जो विकास की लकीर खींची है लखीसराय नगर परिषद में, वो काबिले तारीफ मानी जा रही है। आप इस संबंध में क्या कहना चाहती हैं?
सबसे पहले आप लोग को बधाई हो। और अभी होली का त्यौहार है, सभी नगरवासियों को मेरी शुभकामनाएं हैं और होली अच्छी तरह से मनाएं, किसी तरह को हानि नहीं पहुंचे। और जो विकास की बात है, विकास की बात में हम लोग सोच रहे हैं जितना जल्द हो, क्योंकि समय मेरे पास बहुत कम है और उतना ही ज़्यादा हम विकास करना चाह रहे हैं। और आगे के जितने भी काम हैं, हम लोग सोच रहे हैं जितना जल्दी हो जनता को सुविधा पहुंचाया जाए। और साथ में ही शब बारात है कल, जो उनको भी साथ साथ बधाई हो और रामनवमी के साथ में बधाई हो।
मैडम, आप नारी शक्ति के प्रतीक के रूप में उभरी हैं लखीसराय नगर परिषद में, और जिस कदर कम दिनों में आपने जो विकास का इबारत लिखने का कोशिश किया है, और पुनः आप लखीसराय नगर परिषद के चेयरमैन पद की प्रबल दावेदार होंगी, आप क्या अपील करना चाहती हैं लखीसराय नगर की जनता को?
नगरवासियों से मैं ये अपील करना चाहती हूँ, फिर से मैं सभापति पद के लिए लड़ूंगी और सभी से मैं हाथ जोड़ के प्रार्थना करना चाहती हूँ, सब मुझे वोट अच्छी तरह से कर, करें ताकि नारी शक्ति की और ज़्यादा सम्मान हो। यही महिलाओं की शक्ति है। सभी से मैं घर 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 जाकर मैं कहूँगी कि हम लोग को जिताएं और नारी शक्ति को उठाएं।
मैडम, होली का त्यौहार ऐसे तो रंगों का त्यौहार माना जाता है, भाईचारे और सद्भाव का प्रतीक है होली का त्यौहार। और होली के त्यौहार में विधि व्यवस्था के मामले में पुलिस प्रशासन और जिला प्रशासन की भी एक अहम भूमिका होती है। इस पर आप लखीसराय के पुलिस प्रशासन और जिला प्रशासन से, से को क्या संदेश देना चाहती हैं, क्या अपील करना चाहती हैं?
मैं पुलिस प्रशासन को, सभी प्रशासन को, जिला के मैं ये अपील करना चाहती हूँ कि होली में किसी तरह की दंगे फसाद और दारू शराब पीकर ऐसा कुछ घटना न घटे जो कि अपने शहरवासियों को तकलीफ़ हो। उसके लिए मैं उनको निवेदन करना चाहती हूँ, इस पर विशेष ध्यान दें।
तो ये थी लखीसराय नगर परिषद की चेयरमैन सुधा कुमारी, जिन्होंने अपनी बात पूरी बेबाकी से रखी है। और आने वाले दिनों में जो लखीसराय नगर परिषद का चुनाव होने वाला है, उससे उस चुनाव में ये नगर परिषद की सभापति की सबसे प्रबल दावेदार, सबसे मजबूत दावेदार भी मानी जा रही हैं। और उन्होंने अपनी बात को रखते हुए लखीसराय नगर परिषद के सभी लोगों, अगड़े पिछड़े समाज के अंतिम पायदान के लोगों तक होली की शुभकामनाएं, रामनवमी की शुभकामनाएं और मुस्लिम भाइयों का शब बरात की भी ढेर सारी शुभकामनाएं दिया है। सरफराज आलम, dtvbharat, लखीसराय।